अंतरिक्ष में जानवरों पर एक्सपेरिमेंट करते वक्त वहाँ पर बहुत ही खतरनाक केमिकल रिलीज होने लगता है, जो कि नॉर्मल जानवरों को क्रिएचर्स में कन्वर्ट कर दे रहा था। पर अब वो खतरनाक केमिकल अर्थ पर गिर जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारे एनिमल्स काफी बड़े और भयानक हो गए थे, जो कि पूरे सिटी में तबाही मचाते रहते थे। तो अब देखना है कि कैसे एक नॉर्मल एनिमल केयर टेकर उन क्रिएचर्स को रोकता है और कैसे पूरे सिटी को तबाह होने से बचा पाता है। हम भी उस आदमी की मदद करेंगे उन क्रिएचर्स को हराने में। यहाँ अंतरिक्ष में हमें अथीना वन नाम का स्पेस स्टेशन दिखाया जाता है, जहाँ पर बहुत बड़ी कंपनी जानवरों पर एक्सपेरिमेंट करते रहती है। वो अलग अलग जानवरों के डीएनए और जीन्स मिलाकर एक नए प्रजाति के जानवरों को जन्म देते थे, पर उनका ये एक्सपेरिमेंट उन पर ही भारी पड़ जाता है। वहाँ के सारे साइंटिस्ट एक चूहे पर एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, लेकिन वो एक्सपेरिमेंट गलत हो जाता है, जिससे कि वो चूहा काफी ज्यादा बड़ा और खतरनाक हो जाता है और वो वहाँ की पूरी लैब को तहस नहस करने लगता है। उस चूहे ने वहाँ के सारे साइंटिस्ट को मार दिया था, पर यहाँ एक साइंटिस्ट बच गई थी जिसका नाम क्लेयर था और वो उस खूंखार चूहे से बचकर भागते रहती है। वो एक दूसरे शिप के अंदर जा रही थी, लेकिन उसका दरवाजा लॉक था। क्लेयर यहाँ पर अर्थ के हेडक्वार्टर में कांटेक्ट करती है और उनसे अंदर जाने का परमिशन मांगती है, लेकिन वो कंपनी वाले क्लेयर को साफ साफ कह देते हैं कि उसे पहले लैब में जाकर वो तीन सैंपल्स लेके आने पड़ेंगे जिस पर वो सालों से वर्क कर रहे थे। क्लेयर के पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं होता तो वो लैब की तरफ चले जाती है वो केमिकल लेने के लिए। वो जल्द से जल्द केमिकल लेके आ जाती है और उसे एक दूसरे स्पेस शटल में जाने का परमिशन भी मिल जाता है। वो तुरंत स्पेस शटल में बैठ जाती है और वहाँ से निकलने का ट्राई करती है। तभी वो चूहा क्लेयर को मारने के लिए स्पेस शटल के ग्लास को तोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन क्लेयर मेन शटल से दूर चले जाती है और वो पूरा स्पेस स्टेशन ब्लास्ट होने लगता है। क्लेयर सोच रही थी कि वो बच गई है, लेकिन ऐसा नहीं था। उस स्पेस स्टेशन का ब्लास्ट इतना बड़ा था जिससे कि उसका वाइब्रेशन काफी ज्यादा दूर तक जाता है और इसमें क्लेयर का भी स्पेस शटल आ जाता है, जिससे कि उसका शटल भी ब्लास्ट हो जाता है और क्लेयर मर जाती है। यहाँ अर्थ पर हमें एक आदमी दिखाया जाता है जिसका नाम डेविस था और वो पहले एक आर्मी ऑफिसर भी रह चुका था, लेकिन अब वो जानवरों को ट्रेन करने के लिए एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में काम करता था। वहाँ पर सभी तरीके के जानवर पाए जाते थे, खास करके गोरिल्लास। उसी जगह पर एक व्हाइट गोरिल्ला पाया जाता था जिसका नाम जॉर्ज था और इतने सालों में वो डेविस का बहुत ही अच्छा दोस्त बन गया था। डेविस तो जॉर्ज के साथ साइन लैंग्वेज में बात भी करता था और उन दोनों के बीच की अंडरस्टैंडिंग काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई थी। जॉर्ज को देखने के लिए काफी दूर दूर से ट्रेवलर्स आते थे। जॉर्ज उनका काफी ज्यादा एंटरटेनमेंट भी करता था। यहाँ पर क्लेयर का स्पेस शटल टूटकर अर्थ पे गिरने लगा था और उसके अंदर वो तीन केमिकल्स भी थे जो कि अर्थ के अलग अलग जगहों पर जाकर गिरने लगते हैं। एक केमिकल का सैंपल तो नदी में जाकर गिर जाता है, जिससे कि एक क्रोकोडाइल उस केमिकल के चपेट में आ जाता है और वो उससे इन्फेक्टेड हो जाता है। यहाँ पर दूसरा केमिकल का बॉक्स एक जंगल में गिरता है और उसे एक लोमड़ी जाकर सूंघने लगता है। यहाँ तीसरा सैंपल जॉर्ज के पास गिरता है और जॉर्ज जब उसके पास जाता है तो वो केमिकल उसके बॉडी में चले जाता है, जिससे कि जॉर्ज को काफी ज्यादा पेन होता है और वो चिल्लाता रहता है। यहाँ अगले दिन डेविस को पता चलता है कि जॉर्ज ने कुछ गोरिल्लास को मार दिया है और वो भी ये देखकर शौक था क्योंकि जॉर्ज ने आज तक किसी पर भी हमला नहीं किया था। जब डेविस जॉर्ज के पास जाता है तो जॉर्ज का साइज पहले से काफी ज्यादा बड़ा हो गया था और इतनी कम टाइम में इतना बड़ा हो जाना ये कोई लॉजिकल बात नहीं थी, यानी कि हम डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं कि उस केमिकल की वजह से ही जॉर्ज का साइज काफी ज्यादा बड़ा हो गया था। यहाँ पर हमें एक औरत दिखाई जाती है जिसका नाम लिया था और वो अपने भाई ब्रैड के साथ कुछ बात करते रहती है। लिया उसी कंपनी की ओनर थी जिसमें कि क्लेयर काम करती थी और उन्हें पता चल गया था कि उनका स्पेस शटल ब्लास्ट हो गया है और अर्थ पर आकर गिर गया है। लेकिन लिया को टेंशन इस बात की नहीं थी कि उनका स्पेस शटल और कई साइंटिस्ट मारे गए थे, बल्कि उसे वो तीन केमिकल्स चाहिए थे जो स्पेस शटल के साथ गिरे थे। लिया ब्रैड को बताती है कि अगर वो लोग स्पेस शटल के गिरे हुए टुकड़ों के यहाँ पर ढूंढेंगे तो शायद उन्हें वो केमिकल्स मिल सकते हैं। लिया यहाँ पर अपनी पूरी टीम भेज देती है उन केमिकल्स को ढूंढने के लिए। यहाँ पर हमें डॉक्टर केट नाम की औरत दिखाई जाती है जो कि लिया की कंपनी में ही काम करती थी। वो डेविस की काफी ज्यादा अच्छी दोस्त भी थी। केट को यहाँ पर उस स्पेस शटल के एक्सीडेंट के बारे में पता चलता है, तभी उसे डेविस का कॉल आता है। डेविस उसे बताता है कि जॉर्ज की तबीयत काफी ज्यादा खराब होती जा रही है और वो साइज में काफी ज्यादा बड़ा होते जा रहा है। केट समझ जाती है कि ये जरूर उस केमिकल की वजह से हुआ है और वो तुरंत डेविस के पास चली जाती है। केट डेविस को बताती है कि जॉर्ज की बॉडी में जो भी चेंजेस हो रहे हैं वो एक केमिकल की वजह से हो रहे हैं, जिसमें कि अलग अलग टाइप के एनिमल्स का डीएनए था और उसकी वजह से ही जॉर्ज का साइज काफी ज्यादा बढ़ गया है। इतना ही नहीं, जॉर्ज का साइज तो और भी बढ़ने वाला था और इस केमिकल की वजह से जॉर्ज धीरे धीरे अपने आप पर कंट्रोल खो देगा और चारों तरफ तबाही मचाने लगेगा। यहाँ पर वैसा ही होता है जैसा केट ने बताया था। जॉर्ज काफी ज्यादा एग्रेसिव हो गया था और वो वहाँ की सारी चीजों को तबाह करने लगता है। वो इतना पावरफुल हो गया था कि वो पिंजरे को तोड़कर बाहर भाग जाता है। डेविस भी उसके पीछे भागा चला जाता है। सभी लोग जॉर्ज को इस तरह देखकर काफी ज्यादा डर गए थे और यहाँ पर जॉर्ज काफी ज्यादा खूंखार हो गया था। वहाँ पर सारे पुलिस वाले भी आ गए थे और वो जॉर्ज पर फायर करने वाले थे। तभी डेविस उनके बीच में आ जाता है और उन्हें समझाता है कि वो जॉर्ज पर फायर ना करे, क्योंकि डेविस को जॉर्ज से बात करना आता था और वो साइन लैंग्वेज का यूज करके जॉर्ज को शांत रहने के लिए बोल सकता था। जॉर्ज तो शांत भी हो गया था, पर वहाँ मिलिट्री वाले आ गए थे और वो जॉर्ज पर बेहोशी की गोली मार देते हैं, जिससे कि जॉर्ज को काफी ज्यादा पेन होता है और थोड़ी देर बाद वो बेहोश हो जाता है। यहाँ लिया के सभी लोग जंगल में उस केमिकल को ढूंढते रहते हैं। तभी उन्हें जमीन पर एक बहुत ही बड़े पंजे का निशान दिखाई देता है, जो कि किसी नॉर्मल जानवर का नहीं हो सकता था। वो जब थोड़ी दूर और अंदर जाते हैं तो उन पर एक बहुत बड़ा भेड़िया हमला कर देता है, जो कि बहुत ज्यादा खूंखार हो गया था और ये वही भेड़िया है जो कि उस केमिकल के ट्रैप में फंस गया था। यहाँ पर वो सब काफी ज्यादा डर जाते हैं, लेकिन वो भेड़िया थोड़ी उन लोगों पर रहम करने वाला था। वो उन्हें एक एक करके मारता रहता है। ऊपर से एक हेलीकॉप्टर उस भेड़िए पर हमला करते रहता है। वो भेड़िया काफी ज्यादा दूर तक भागता है और तुरंत उस हेलीकॉप्टर पर जंप मार देता है और उसे पूरा डिस्ट्रॉय कर देता है। यहाँ रसल नाम का एक कमांडर जॉर्ज को कहीं दूर लेके जाता रहता है। डेविस रसल से रिक्वेस्ट करता है कि वो उसे और डॉक्टर केट को भी साथ में लेके चले। रसल इस बात से मान जाता है और वो लोग भी उसके साथ जाने लगते हैं। रसल उन सभी को बताता है कि आसमान से लगभग तीन केमिकल के बॉक्स गिरे थे, जिसमें कि पहला जॉर्ज के पास गिरा था और दूसरा केमिकल एक भेड़िए के पास गिरा था और वो भेड़िया भी काफी ज्यादा बड़ा हो गया था। डॉक्टर केट को ये बात पहले से पता थी, लेकिन वो किसी को बताती नहीं। यहाँ पर ब्रैड काफी ज्यादा परेशान हो गया था और उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो लोग अब क्या करें। उन्हें कैसे भी करके वो केमिकल उन जानवरों की बॉडी से निकालना था। पर लिया उसे चिल रहने के लिए कहती है। वो उसे बाहर लेके आती है और एक टावर दिखाती है, जिसका वाइब्रेशन यूज करके वो उन सभी एनिमल्स को यहाँ पर बुला सकती थी। लिया ब्रेड से बात करते करते उस वाइब्रेशन को स्टार्ट कर देती है। वो सारे बड़े एनिमल्स उस वाइब्रेशन को सेंस कर लेते हैं और शहर की तरफ बढ़ने लगते हैं। जॉर्ज यहाँ पर काफी ज्यादा खूंखार हो गया था और वो अपने पिंजरे से आजाद होकर प्लेन की सारी जगहों को तबाह करते रहता है। अब जॉर्ज यहाँ पर किसी के भी कंट्रोल में नहीं था और उसके इस एग्रेसिव बिहेवियर से वो पूरी प्लेन तबाह होने लगती है। डेविस यहाँ पर केट के साथ होता है और वो बाकी बचे हुए लोगों को पैराशूट देता है जिससे कि वो नीचे जा सके और वो सभी लोग प्लेन क्रैश होने से पहले वहाँ से कूद जाते हैं और पैराशूट की मदद से बच जाते हैं। यहाँ जॉर्ज भी वहाँ से निकल गया था और उस एक्सीडेंट में उसे जरा सी भी खरोच नहीं आई थी। यहाँ वो प्लेन बुरी तरीके से क्रैश हो गया था और डेविस का गुस्सा तो सातवें आसमान पर था। वो इस बात से नाराज था कि वो लोग इतने क्रूअल कैसे हो सकते हैं कि वो मासूम जानवरों पर इस तरीके का एक्सपेरिमेंट करे। केट डेविड को बताती है कि उसने ये सब जानबूझकर नहीं किया है। लिया ने केट को काफी ज्यादा ब्लैकमेल किया था और उसके बाद पैसे भी नहीं थे जिससे कि वो अपने भाई का इलाज करा सके। यहाँ पे रसल उन सभी को बताता है कि उस केमिकल का एंटीडोट भी प्रेजेंट है और वो शहर के एक लैब में रखा हुआ है जहाँ पर लिया का ऑफिस था और अब उन लोगों को एंटीडोट लेने के लिए शहर में जाना ही पड़ेगा। यहाँ लिया और ब्रैड दिखते हैं कि उनके कंपनी में एफबीआई वाले आ गए हैं और उन्हें जरूर इस बात का पता चल गया होगा कि ये सब लिया की कंपनी की वजह से ही हो रहा है। लिया और ब्रैड कैसे भी करके वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन एफबीआई वाले उन्हें पकड़ लेते हैं। यहाँ डेविस और बाकी सब शहर की तरफ निकलने ही वाले होते हैं, तभी वहाँ पर सभी आर्मी वाले आ जाते हैं। मिलिट्री वाले बताते हैं कि वह सभी जानवर शहर की तरफ बढ़ रहे हैं और उन्हें कैसे भी करके उन्हें रोकना पड़ेगा। तो उनके पास एक आइडिया था, मिलिट्री वाले उन सभी को बॉम्ब की मदद से मारने वाले थे, लेकिन डेविस इससे एग्री नहीं था। वो उन्हें बोलता रहता है कि ये काफी गलत प्लान है जिससे कि उनका काफी ज्यादा नुकसान होगा और इस बात से गुस्सा होकर आर्मी वाले डेविस और केट को अरेस्ट कर लेते हैं। केट डेविस से कहती है कि अगर वो आर्मी वाले शहर पहले पहुंच गए तो वो जॉर्ज को भी मार डालेंगे, तो उन्हें कैसे भी करके जॉर्ज को एंटीडोट देना पड़ेगा। डेविस उन सोल्जर्स को मारता रहता है और वहाँ से भागने की कोशिश करता है। अब यहाँ पर रेसल भी आ जाता है और वो आर्मी का एक प्लेन लेकर उड़ जाते हैं और शहर की तरफ निकल पड़ते हैं। यहाँ आर्मी वालों का एक ग्रुप उन जानवरों पर हमला कर रहा था। वो जानवर इतने खतरनाक हो गए थे कि वो उन आर्मी वालों को एक ही झटके में मार दे रहे थे। जॉर्ज और वो बड़ा सा लोमड़ी एकदम बेकाबू हो गए थे और वो पूरे सिटी में तबाही मचाने लगते हैं और वो दोनों सामने आने वाली सभी चीजों को तबाह करके आगे बढ़ रहे थे। तभी यहाँ पर पानी में कुछ हलचल होने लगती है और एक बहुत बड़ा क्रोकोडाइल पानी से बाहर निकलता है। दिखने में वो काफी ज्यादा खतरनाक दिख रहा था। मिलिट्री वाले उस पर फायर करते रहते हैं, लेकिन केमिकल की वजह से उनकी बॉडी काफी ज्यादा सॉलिड हो गई थी, जिससे उन गोलियों का उन पर कुछ भी असर नहीं पड़ रहा था। अब वो तीनों साथ में आ गए थे, मतलब कि अब पूरे सिटी को तबाह होने से कोई भी नहीं रोक सकता था। लेकिन यहाँ पर डेविस और केट उस जगह पर पहुंच गए थे जहाँ पर एंटीडोट रखा हुआ था। केट एंटीडोट को ढूंढते रहती है और डेविस उससे ये एक्सपेरिमेंट का वजह पूछता है। केट उसे बताती है कि लिया को एक ऐसा वेपन बनाना था जो कि वो खुद कंट्रोल कर सके और उसके सामने कोई भी ना टिक पाए। लिया यहाँ पर भागने की तैयारी करते रहती है, पर तभी वो डेविस और केट को देख लेती है जो कि उसके ऑफिस में एंटीडोट ढूंढ रहे थे। वो वहाँ पर जाकर डेविस को गोली मार देती है, लेकिन डेविस उतनी छोटी गोली से मरने नहीं वाला था। हाँ, वो बेहोश हो गया था। लिया यहाँ पर बाहर आ जाती है और वो लोग वहाँ से भागने की तैयारी करते रहते हैं। तभी वहाँ पर जॉर्ज आ जाता है और उस टावर को तोड़ता रहता है जो कि रेडिएशन फैला रहा था। वो वहाँ की सारी चीजों को तबाह करता रहता है। केट के ऊपर वो चीज गिरने वाली थी, पर तभी डेविस उसे आकर बचा लेता है। ये सब देखकर ब्रैट अपनी बहन को छोड़कर भाग जाता है। यहाँ केट डेविस को बताती है कि उसके पास एंटीडोट है जो कि उसने लिया के ऑफिस से चुरा लिया था। डेविस उस एंटीडोट को लिया के बैग में डालने के लिए कहता है और केट ऐसा कर भी देती है। तभी जॉर्ज लिया को पकड़ लेता है और उसे अपने मुंह में डालकर खा जाता है, जो कि वो एंटीडोट लिया के बैग में था तो वो भी जॉर्ज के बॉडी में चला गया था। यहाँ पर ब्रैट अपनी जान बचाकर भाग रहा था, पर तभी रसल उसे पकड़ लेता है और उससे कहता है कि, कि अगर तुम्हें बचना है तो ब्रैड को उसके सारी कंपनी की इन्फॉर्मेशन उसे देनी पड़ेगी। ब्रैड काफी ज्यादा फट्टू निकला और वो अपनी जान बचाने के लिए अपनी कंपनी की सारी इन्फॉर्मेशन उसे दे देता है। यहाँ पर वो क्रोकोडाइल और लोमड़ी काफी ज्यादा तबाही मचाते रहते हैं और ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को तबाह करते रहते हैं। वो तीनों जानवर उस बिल्डिंग से नीचे गिरने लगते हैं और उस झटके के बाद जॉर्ज पूरा ठीक हो जाता है और वो डेविस से नॉर्मल तरीके से बात कर रहा था। अब यहाँ पर जॉर्ज को ही उन दोनों से लड़ना था तो जॉर्ज उन सभी से फाइट करता रहता है। यहाँ पर वो तीनों बड़े बड़े जानवर अब एक दूसरे के आमने सामने थे और वो एक दूसरे को मारते रहते हैं। सबसे पहले वो क्रोकोडाइल लोमड़ी को पकड़ता है और उसे अपने मुंह में दबाकर मार देता है। चलो एक पार्टिसिपेंट खत्म हो गया, अब बाकी था वन we one match जो कि जॉर्ज और उस क्रोकोडाइल के बीच में था। जॉर्ज उस क्रोकोडाइल को काफी ज्यादा अच्छी टक्कर दे रहा था, पर उस क्रोकोडाइल ने भी जॉर्ज को काफी ज्यादा घायल कर दिया था और वो जॉर्ज को काफी ज्यादा मारता भी रहता है। डेविस यहाँ पर जॉर्ज की मदद करता है और उस क्रोकोडाइल के पास डायनामाइट फेंक देता है, जिससे कि वहाँ पर एक ब्लास्ट होता है और उस क्रोकोडाइल का ध्यान भटक जाता है। जॉर्ज यहाँ पर उस मौके का फायदा उठाता है और एक नुकीले ऑब्जेक्ट का यूज करके उस बड़े से क्रोकोडाइल के बॉडी में मार देता है, जिससे कि वो क्रोकोडाइल मर जाता है। पर जॉर्ज भी यहाँ पर काफी ज्यादा घायल हो चुका था। वहाँ पर जॉर्ज भी मर जाता है। डेविस को काफी ज्यादा बुरा लग रहा था कि इंसानों के एक एक्सपेरिमेंट की वजह से उसका सबसे अच्छा दोस्त सब मर चुका था। डेविस तो एकदम रोने की हालत में हो जाता है, पर तभी जॉर्ज का हाथ हिलने लगता है और पता चलता है कि जॉर्ज मरा नहीं था। वो तो सिर्फ देखना चाहता था कि डेविस उसके बारे में फिक्र करता है कि नहीं, और वो डेविस को इस तरह रोता हुआ देखकर सहन नहीं कर पा रहा था, इसलिए वो उठ गया। सभी लोग वहाँ पर हंसने लगते हैं और हमारी स्टोरी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी या।